नमस्कार शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में आपका पुनः स्वागत है। आज हम बात करेंगे धात्रीवस्था में आहार एवं पोषण के बारे में। पिछले व्याख्यानों में आपने आहार नियोजन की मूल अवधारणाओं के बारे में बात की और गर्भावस्था में आहार एवं पोषण के विषय में हमने जाना। आज इस व्याख्यान श्रृंखला में हम धात्रीवस्था में आहार एवं पोषण के बारे में जानेंगे। तो सर्वप्रथम ये जानते हैं धात्रीवस्था क्या है। पूर्व की व्याख्यान में हमने बात करी थी कि कैसे नौ माह तक स्त्री अपने शरीर में एक शिशु को पालती है, जिसे हम गर्भावस्था कहते हैं। शिशु जन्म के उपरांत जब माता की वह अवस्था आती है जब वह अपने शिशु को दूध पिलाती है, उस अवस्था को हम धात्रीवस्था कहते हैं। शिशु जन्म के तुरंत बाद से ही माता के स्तनों से दुग्ध स्रावित होने लगता है। माता के दूध में शिशु की आवश्यकता अनुसार सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में उपस्थित होते हैं और जन्म के लगभग एक साल तक शिशु अपनी माता द्वारा स्तनपान करता है। अतः इस अवस्था में शरीर में स्त्री के शरीर में दुग्ध का निर्माण होने के कारण उसकी पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि उसे स्वयं के लिए भी पौष्टिक तत्व चाहिए और अपने शिशु के लिए भी। तो उत्तम पोषण लेकर पर्याप्त मात्रा में दुग्ध निर्माण करके वह अपने शिशु का पोषण एवं स्वास्थ्य उचित प्रकार से सुनिश्चित कर सकती है। क्या लाभ होता है माँ को स्तनपान कराने से? सिर्फ पोषण ही, शिशु को पोषण ही नहीं मिलता स्तनपान कराने से, इसके अलावा भी माता को कई अन्य सारे लाभ मिलते हैं। जैसे स्तनपान कराने से माता और शिशु के बीच में भावनात्मक संबंध मजबूत होता है। यह माना जाता है कि स्तनपान कराने वाली माताएं देर से गर्भ पुनः गर्भवती होती हैं, क्योंकि स्तनपान की प्रक्रिया में एक प्राकृतिक गर्भ निरोधन विधि की तरह भी यह प्रक्रिया कार्य करती है। स्तनपान से गर्भाशय अपनी पूर्व आकृति को शीघ्रता से पुनः प्राप्त कर लेता है, क्योंकि इस क्रिया में गर्भाशय की पेशियों का संकुचन उचित ढंग से हो पाता है। और स्तनपान कराने का लाभ यह है कि माता किसी भी स्थान पर कभी भी अपने शिशु को दूध पिला सकती है और इससे माँ को एक मानसिक संतुष्टि एवं खुशी भी प्राप्त होती है। कौन से कारक हैं जो धात्रीवस्था में दुग्धस्राव को प्रभावित करते हैं? सर्वप्रथम है माता की उम्र। यदि गर्भवती माता पैंतीस साल से अधिक की होती है तो उसकी धात्रीवस्था कम समय की होती है, अर्थात दूध उत्पादन का समय कम हो जाता है और बहुत कम मात्रा में भी दूध स्रावित होता है। संभवतः उम्र अधिक हो जाने से पेशियों का लचीलापन कम हो जाता है, जिसके फलस्वरूप उसकी दुग्ध वाहिनी जो नलियाँ होती हैं उनका पूरा विकास नहीं हो पाता, जिससे दुग्ध कम बनता है और कम स्रावित हो पाता है। माता की मानसिक स्थिति कैसी है? आ, कई भ्रांतियों के कारण भी माताएँ शिशु को स्तनपान नहीं कराती या कम कराती है, जैसे कुछ माताओं को लगता है कि स्तनपान कराने से उनका शरीर की आकृति खराब हो जाएगी तो इस भय से वह शिशु को स्तनपान नहीं कराती, या कई माताओं को लगता है कि इसकी शिशु को आदत पड़ जाएगी तो इस वजह से भी वह स्तनपान नहीं करवाती हैं। तो यदि माता की इच्छा में कमी आ जाए स्तनपान कराने से तो स्वतः ही दुग्ध कम स्रावित होने लगता है और इसका नकारात्मक प्रभाव दुग्ध स्राव पर पड़ता है। माता का आहार दुग्ध स्राव के अच्छे होने के लिए बहुत अच्छा होना चाहिए। एक पौष्टिक और संतुलित आहार माता को ग्रहण करना चाहिए। इससे दुग्ध स्राव भी अच्छा होता है और दुग्ध की गुणवत्ता भी अच्छी होती है, क्योंकि जो पौष्टिक तत्व दूध में विद्यमान होते हैं वह उसी अनुपात में होते हैं कि माता किस प्रकार का आहार ले रही है। अगर माता कुपोषित है तो उसको दूध तो कम मात्रा में होता ही है, इसके अलावा उसमें पौष्टिक तत्वों की मात्रा भी उतनी अच्छी नहीं होती, या फिर वो पौष्टिक तत्व भी उस दूध में कम मात्रा में होते हैं जिसकी कमी माता के शरीर में होती है। माता का स्वास्थ्य भी एक बहुत महत्वपूर्ण कारक है। यदि माता कुपोषित होगी, रोगी होगी या कमज़ोर है, निर्बल है, उसका वज़न बहुत कम है, तो उसकी धात्रीवस्था भी नकारात्मक ढंग से प्रभावित होती है। धात्रीवस्था का बढ़ता समय, जैसे शिशु का जन्म होता है उसके उपरांत ही दुग्ध स्रावित होने लगता है, जो शुरू में कम और धीरे धीरे छः माह तक बढ़ता ही जाता है और छः माह की अवधि तक यह अपने सबसे ज़्यादा स्रावित होने की मात्रा में होता है और यह शिशु के पोषण के लिए सर्वथा उपयुक्त होता है। छः माह के बाद धीरे धीरे इसकी मात्रा भी कम होने लगती है, इसलिए यह ज़रूरी है कि छः माह के बाद शिशु को पूरक आहार अवश्य खिलाने चाहिए। प्रोलैक्टिन हार्मोन के कम स्रावित होने के कारण भी दुग्ध स्राव में कमी होती है। यह जो हार्मोन होता है यह पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलता है। अगर यह हार्मोन कम मात्रा में स्रावित होता है तो दूध का निर्माण भी कम होता है। यदि माता के स्तनों में दोष हो, जैसे कोई विकृति हो या दोषपूर्ण हो और वह स्तनपान नहीं करा पा रही हो, तो इसका भी नकारात्मक प्रभाव दुग्ध स्राव पर भी पड़ता है और शिशु के दूध पीने की इच्छा पर भी पड़ता है। शिशु के मुंह की विकृति हो या कई बार होता है कि माता के शरीर में तो दूध की कमी नहीं होती पर शिशु उसे ढंग से पी नहीं पाता। अगर शिशु शारीरिक रूप से अपरिपक्व हो या कम शारीरिक वज़न का हो और कमज़ोर हो या फिर उसके मुंह में किसी प्रकार की विकृति हो, जैसे कई शिशुओं में आपने देखा होगा कटे हुए होंठ होते हैं या तलवा या जीभ का फटा होना होता है, तो उस स्थिति में भी शिशु को दूध पीने में कठिनाई होती है। और समय की कमी भी हो सकती है। आजकल महिलाएं भी कामकाजी हो गई हैं जो घर से बाहर जाकर काम करती हैं, तो ऐसे में अत्यधिक व्यस्त दिनचर्या के कारण और कई कई घंटे बाहर काम करने के कारण शिशु को समय नहीं दे पाती माताएं और स्तनपान नहीं करा पाती हैं और ऐसी परिस्थिति में भी धीरे धीरे दूध के स्रावित होने की मात्रा कम हो जाती है।
बात करेंगे पोषक तत्वों की आवश्यकता पर धात्री अवस्था में। Indian Council of Medical Research के अनुसार एक धात्री माता प्रतिदिन 600 से 800 मिलीलीटर दूध स्रावित करती है। दूध की मात्रा प्रसव के तुरंत बाद तो कम होती है और बढ़ते बढ़ते छः महीने पर ये अपने चरम पर होती है। इसके बाद दूध की मात्रा और गुणवत्ता दोनों ही घटने लगती हैं। इसलिए Indian Council of Medical Research ने धात्री अवस्था को दो प्रमुख अवस्थाओं में बांटा है, शुरुआत के छः महीने अर्थात ज़ीरो टू सिक्स मंथ्स और उसके बाद छः से बारह महीने। पहले बात करेंगे हम ऊर्जा की। दुग्ध स्राव करने के कारण धात्री माता को अधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। आईसीएमआर के अनुसार प्रथम छः महीने में 600 किलो कैलोरी अतिरिक्त तथा छः से बारह महीने में 500 किलो कैलोरी अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता धात्री माता को होती है। धात्री माता एक वर्ष के बाद सामान्य आहार ले सकती है क्योंकि तब तक दुग्धस्राव लगभग समाप्त हो जाता है और शिशु को संपूर्णतः पूरक आहार प्राप्त होने लगता है। प्रोटीन, माता के दूध में प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है, इसलिए उसकी प्रोटीन की आवश्यकताएँ भी बढ़ जाती हैं। प्रथम छः माह में 19 ग्राम तथा छः से बारह महीने में 13 ग्राम अतिरिक्त प्रोटीन की आवश्यकता माता को प्रतिदिन होती है। इसके लिए उसको प्राणिज भोज्य पदार्थ जैसे दूध, अंडा, मांस, मछली आदि या फिर वनस्पतिजन्य प्रोटीन के खाद्य पदार्थ जैसे दालें, सोयाबीन, मेवे आदि आहार में लेने चाहिए। वसा, जैसे हमने गर्भावस्था में भी बात करी कि गर्भावस्था की ही तरह धात्रीवस्था में भी वसा की अतिरिक्त मात्रा की आवश्यकता माता को नहीं होती है, इसलिए उसे सामान्य स्त्री की तरह 30 ग्राम वसा का प्रतिदिन सेवन करना चाहिए। कैल्शियम, माता के दूध में कैल्शियम अच्छी मात्रा में पाई जाती है, इसलिए धात्री माता को गर्भावस्था की तरह कैल्शियम की मात्रा का भी भोजन में ध्यान रखना चाहिए। दोनों ही चरणों में धात्रीवस्था के प्रतिदिन 1.2 ग्राम कैल्शियम की आवश्यकता होती है, जिसके लिए उसके उचित खाद्य स्रोतों की को आहार में सम्मिलित करने, करना चाहिए। इन खाद्य स्रोतों के बारे में हम गर्भावस्था के व्याख्यान में भी बातें कर चुके हैं। इसके बाद है लौह लवण। धात्रीवस्था में सामान्यतः स्त्रियों को मासिक स्राव कम होता है या रुक जाता है और इस समय शिशु रक्त निर्माण जैसी आवश्यकताएं भी नहीं होती, इसलिए बहुत ज़्यादा लौह तत्व आहार में ज़रूरत नहीं होती और धात्री माता को प्रतिदिन 21 मिलीग्राम लौह लवण आहार के माध्यम से लेना चाहिए। विटामिन ए, धात्री माता द्वारा स्रावित दूध विटामिन ए का बहुत अच्छा सोर्स होता है, इसलिए विटामिन ए की आवश्यकता गर्भावस्था से भी ज़्यादा होती है इस अवस्था में। तो धात्रीवस्था में 950 इंटरनेशनल यूनिट रेटिनॉल की प्रतिदिन धात्री माता को आवश्यकता होती है और यह आवश्यकता दोनों ही चरणों में समान रूप से होती है।
विटामिन सी, धात्री माता को प्रतिदिन 80 मिलीग्राम विटामिन सी की आवश्यकता होती होती है। जैसा आप जानते हैं कि ये वाटर सॉल्यूबल विटामिन है तो इस, यह पकाते समय काफ़ी मात्रा में नष्ट हो जाता है, इसलिए इसके कच्चे और रॉ फूड सोर्सेज हमें आहार में लेने चाहिए। जैसे आहार में ताज़े, कच्चे और खट्टे रसीले फल, मौसमी फल बहुतायत में होने चाहिए, जैसे आंवला और संतरा, नींबू, ये सब। विटामिन बी विटामिन बी में आ, हम बात करेंगे पहले थायमिन की। थायमिन की आवश्यकता संपूर्णतः ऊर्जा की आवश्यकताओं से प्रभावित होती है। तो यदि ऊर्जा की आवश्यकताएँ बढ़ती हैं तो थायमिन की आवश्यकता भी बढ़ती है। प्रथम छः माह में धात्री अवस्था में पॉइंट थ्री मिलीग्राम और छः से बारह महीने में पॉइंट टू मिलीग्राम अतिरिक्त थायमिन की आवश्यकता होती है। और धात्री अवस्था के प्रथम चरण में ऊर्जा की आवश्यकता अधिक होने से इसकी थायमिन की आवश्यकता भी अधिक होती है। राइबोफ्लेविन प्रथम छः माह में पॉइंट फोर मिलीग्राम और छः से बारह महीने में पॉइंट थ्री मिलीग्राम अतिरिक्त राइबोफ्लेविन की आवश्यकता होती है और इसकी मात्रा भी ऊर्जा की आवश्यकता से प्रभावित होती है। नियासिन, धात्री माता को प्रथम छः माह में चार मिलीग्राम और छः से बारह महीने में तीन मिलीग्राम अतिरिक्त नियासिन की आवश्यकता होती है। विटामिन बी सिक्स इसकी मात्रा गर्भावस्था के समान ही होती है, अर्थात 2.5 मिलीग्राम प्रतिदिन। विटामिन बी ट्वेल्व दोनों ही चरणों में इसकी आवश्यकता 1.5 माइक्रोग्राम प्रतिदिन प्रस्तावित है। और फोलिक अम्ल फोलिक अम्ल की आवश्यकता गर्भावस्था के मुकाबले कम होती है धात्री अवस्था में 300 माइक्रोग्राम फोलिक अम्ल प्रतिदिन अनुशंसित है। कौन सी बातों को ध्यान में रखेंगे जब हम धात्री माता के लिए आहार नियोजन करेंगे, आइए उनको जानें। इस अवस्था में दूध, अंडा, मांस, मछली, पनीर, छाछ ये सब भोज्य पदार्थों को अधिक मात्रा में आहार में शामिल करना चाहिए क्योंकि इसमें प्रोटीन उच्च गुणवत्ता का पाया जाता है। धात्री माता को बहुत अधिक मात्रा में या कहें अच्छी मात्रा में जल पीना चाहिए और ये जल के रूप में भी हो सकता है या छाछ, लस्सी, जूस इन इन रूपों में भी हो सकता है। और फलों का रस, सब्जियों का सूप, छाछ और अन्य तरल पदार्थों का आ, मात्रा आहार में बढ़ानी चाहिए। गरिष्ठ, तला भुना और बासी भोजन खाने से परहेज़ करना चाहिए और अधिक मिर्च मसालेदार भोज्य पदार्थ नहीं खाने चाहिए। और कैल्शियम की बढ़ती आवश्यकता के लिए दूध दूध और उसके दुग्ध उत्पाद सूखे मेवे ये सब लेने चाहिए। एक साथ ज़्यादा भोजन न करके थोड़ी थोड़ी मात्रा में भोजन करना चाहिए और दिन भर के आहार को हमें आ, तीन मुख्य आहार के बजाय छोटे छोटे आहारों में बांट लेना चाहिए, अर्थात दिन में छः से सात बार आहार ग्रहण करना चाहिए। जैसा हमने गर्भावस्था में भी बात करी थी, हमने एक उदाहरण के तौर पर एक आहार तालिका आपको बताई थी, तो इसमें भी हम एक दिन की आहार तालिका के बारे में बात करेंगे। इसके भी प्रयोगात्मक भाग जो होगा उसके बारे में हम बाद में व्याख्यान एक देंगे। तो इसमें भी आप देखें कि कैसे धात्री अवस्था के लिए आहार नियोजन किया जा सकता है, इसको आप देखें और इस प्रकार धात्री अवस्था में एक धात्री स्त्री हेतु आहार नियोजन किया जा सकता है। धन्यवाद।